तो सभी को नमस्कार। अ, स्वागत है आपका एक और session में जो कि आपका जीएसटी फाइलिंग से रिलेटेड है। मेरा नाम अनु है, मैं Zoho Books टीम से हूँ और आज के इस session में हम लोग GSTR-2 2B reconcile के बारे में देखेंगे। अब हम session स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं, goods and service tax जुलाई 2017 में इंडिया में आया था। इसके बाद से ही जीएसटी से रिलेटेड तरह तरह की फाइलिंग स्टार्ट हुई है, जिसमें से आपका GSTR-2 भी है। पहले GSTR-2 Zoho Books से आप फाइलिंग कर सकते थे, बट इसको सितंबर 2017 से इसे गवर्नमेंट ने हटा दिया, इसी की वजह से Zoho Books से भी ये हट चुका है। अब आप बस reconcile कर सकते हैं GSTR-2 and GSTR-2B को। session है आज का, उसमें जो हम कवर करने जा रहे हैं उसका एजेंडा है, जैसे कि पहले हम देखेंगे कि GSTR-2A क्या होता है, उसमें आपके क्या-क्या कंपोनेंट्स या क्या-क्या आपकी जो ट्रांजैक्शंस होती हैं वेंडर की तरफ से वो आती है। उसके बाद हम GSTR-2B का देखेंगे, फिर इसको Zoho Books में कैसे reconcile करते हैं या क्या स्टेप्स उसमें इन्वॉल्व होता है, वो सारी चीज़ें हम Zoho Books के थ्रू देखेंगे। आ, इसके बाद हम लोग फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन भी चेक करेंगे, जैसे कि जो भी क्वेश्चंस हमारे पास एज ए सपोर्ट में आया है, कस्टमर्स ने पूछा है, वो हम शेयर करेंगे। फिर एक क्विक रिकैप होगा और उसके बाद आपके क्वेश्चन और आंसर्स के आपके जो भी डाउट्स होंगे वो हम क्लियरिंग करेंगे। अब पहले देखते हैं GSTR-2A क्या होता है। तो GSTR-2A आपका एक सिस्टम जनरेटेड स्टेटमेंट होता है जो आपके इनवर्ड सप्लाईज जो आपके रेसिपेंट होते हैं उनकी तरफ से आता है। GSTR-2 में आप कुछ भी एक्शन नहीं ले सकते हैं, कुछ मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं, आप सिर्फ इसको व्यू या डाउनलोड करके ही देख सकते हैं। GSTR-2A में जो कंपोनेंट्स आती हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, इसमें जो कंपोनेंट है आपके invoices, क्रेडिट डेबिट नोट्स हो गए, आपके जो भी ISD डिटेल्स मतलब कि इनपुट सर्विस डिस्ट्रीब्यूटर होता है, फिर आपके details of TDS and TCS credit हो गए, एंड आपका जो भी इंपोर्ट ऑफ गुड्स है जो आप ओवरसीज कस्टमर या SEZ या यूनिट्स या डेवलपर के लिए करते हैं, वो आपका आइसगेट पोर्टल से यहाँ पे फेच होता है। तो आप देख सकते हैं कि invoices, क्रेडिट नोट जो है आपके वो GSTR 1 and 5 से आते हैं। ISD डिटेल्स जो होती हैं वो GSTR 6 से आती हैं। Detail of TDS and TCS जो क्रेडिट होते हैं वो GSTR 7 और 8 से आता है, और ये लास्ट आपके आइसगेट पोर्टल से आता है। आप जैसे कि मैंने आपको बताया था कि GSTR-2A आपका सिर्फ रीड ओनली फॉर्मेट होता है, आप इसे गवर्नमेंट के पोर्टल पे देख सकते हैं, बट आप सिर्फ उसको व्यू या डाउनलोड ही कर सकते हैं, उसमें कोई भी एक्शन आप नहीं ले सकते हैं। तो GSTR के पोर्टल पे इस समरी को देखने के लिए आपको स्टेप्स फॉलो करना है। सबसे पहले आपको लॉगिन करना है जीएसटी के पोर्टल पे, वहां पे सर्विसेज आएगा, देन रिटर्न आएगा और उसके बाद रिटर्न डैशबोर्ड पे क्लिक करना है, जैसे कि आप स्क्रीनशॉट पे देख पा रहे होंगे। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो पेज ओपन होता है उसमें वो आपसे कुछ चीजें डिटेल्स मांगता है, जैसे कि फाइनेंशियल ईयर हो गया, क्वार्टर हो गया, पीरियड हो गया, एंड देन आप उसको सर्च करेंगे। जैसे ही आप सर्च करेंगे आप देख सकते हैं नीचे आपको ऑटो ड्राफ्टेड डिटेल्स हैं, जो कि सिर्फ व्यू और डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, व्यू और डाउनलोड। तो आप जब व्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो समरी आएगी वो part A B C D के फॉर्मेट में आएगा, ठीक है। पार्ट ए जो है आपका वो form G S T R one and five की डिटेल्स होंगी। पार्ट बी जो है वो G S T R six है आपका, I S D credits जो है। पार्ट सी जो है वो G S T R seven and G S T R eight होगा। एंड पार्ट डी जो आपके ओवरसीज कस्टमर या एस ई जेड के लिए आपने बनाया है या बिल ऑफ एंट्री। अभी आप देखिएगा आपको जो नेक्स्ट है ये ऐसी समरी आपकी गवर्नमेंट की पोर्टल पे शो होती है। आप देख सकते हैं इसमें आपकी GST number, legal name, trade name, financial year जो भी आपने सेलेक्ट किया है और आपका जो भी रिटर्न पीरियड है वो सेलेक्ट करने के बाद आपका जो समरी है वो part A, part B, part C और पार्ट डी में शो हो रहा है। पार्ट ए आपका होता है B to B invoices, credit debit notes और इनसे रिलेटेड आपने जो भी अमेंडमेंट्स किए होंगे वो भी आपको पार्ट ए में शो करेगा। पार्ट बी होता है आपका I S D credits, उससे रिलेटेड जो भी अमेंडमेंट आपने किया होगा वो पार्ट बी में आपको शो करेगा। पार्ट सी हो गया आपका TDS credit, amendments to TDS credit और टीसीएस क्रेडिट्स, ये आपके पार्ट सी में शो करेगा। पार्ट डी जो होता है वो आपका इंपोर्ट ऑफ गुड्स है, ओवरसीज जो आप बिल ऑफ एंट्री बनाते हैं, देन आपका एस ई जेड यूनिट और डेवलपर जो हुआ वो आपका शो करेगा पार्ट डी में। तो ये समरी आपकी जनरेट होगी G S T R two A के लिए और ये सारे कंपोनेंट्स होते हैं जो आपके G S T R two A में आता है। अगला हम देखते हैं G S T R two B. तो G S T R two B में चलने से पहले मैं आपको I T C के बारे में बताती हूँ। I T C है आपका Input Tax credit. इसका आपका जैसे मैं आपको एक एग्जांपल से बताती हूँ, आपने अगर बिल परचेज बिल किया है, किसी वेंडर से कोई सामान खरीदा है, तो उसमें आप एक टैक्स पे करते हैं। अब सेम आइटम या फिर आप उसी आइटम को किसी और कस्टमर को सेल कर रहे हैं, उस टाइम पे भी आप एक टैक्स शो करते हैं, तो वो जो टैक्स है आपको मतलब दोबारा नहीं पे करना होता है। तो उसके लिए जो भी आपका इनपुट होता है वो आप Input Tax credit को क्लेम कर सकते हैं। तो ये आपका आईटीसी होता है। और G S T R two B जो होता है ये भी आपका एक ऑटो ड्राफ्टेड स्टेटमेंट होता है जो आपका आईटीसी ही दिखाता है कि कितनी आईटीसी आपके पास है जो आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये G S T R two B का स्टेटमेंट होता है। अब जैसे कि आपने देखा G S T R two A के कुछ कंपोनेंट्स है, उसी तरह G S T R two B के भी कंपोनेंट्स होते हैं। इसमें भी आपके G S T R one and G S T R five आता है। जी एस टी आर सिक्स आएगा जो कि आपकी आई टी सी जितनी रिसीव्ड है वो दिखेगा। आइस गेट सिस्टम है जैसे कि inward supply of goods received जो भी आपकी एस ई जेड यूनिट या डेवलपर्स के लिए आप बनाते हैं वो आपको शो करेगा। सीधा आइस गेट सिस्टम से ही वो फेच होता है। Then ITC availability to the registered person और जो आपकी आईएसडी होती है, तो इन सब का आपका जो आईटीसी है वो आपके G S T R two B में शो करता है। G S T R two भी जीएसटी पोर्टल में देखने का आपका सेम स्टेप्स है। आपको पहले लॉगिन करना है, सर्विसेज में जाना है, देन रिटर्न्स में जाना है। रिटर्न्स में जाने के बाद आपको रिटर्न डैशबोर्ड का ऑप्शन आएगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने अगेन फाइनेंशियल ईयर आपसे पूछा जाएगा, क्वार्टर पूछा जाएगा, पीरियड पूछा जाएगा एंड देन आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपको नीचे एक बॉक्स आ रहा है, auto drafted ITC statement for the month. तो इसको भी आप सिर्फ व्यू या डाउनलोड कर सकते हैं। तो जब आप अगर व्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसी समरी आएगी जो आपकी जीएसटी पोर्टल पे आती है। तो इसमें आप देख सकते हैं दो आपके पार्ट हैं। फर्स्ट है आपका समरी, सेकंड है आपका ऑल टेबल्स। समरी में आप देख सकते हैं आईटीसी अवेलेबल है, आईटीसी नॉट अवेलेबल है। आईटीसी अवेलेबल आपका वो ट्रांजैक्शन है जो आप जिसमें भी जिस bills में आपने टैक्स को लिया है और आईटीसी क्लेम करना चाह रहे हैं। आईटीसी नॉट अवेलेबल वो ट्रांजैक्शंस आएंगे जिनमें आप आईटीसी अवेलेबल या आईटीसी क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे आपके टेबल्स हैं, जैसे कि आपका जो भी बी टू बी invoices हुए, B to B debit notes हुए, बी टू बी invoices जो भी अमेंडमेंट है आपके और आपके डेबिट नोट्स के अमेंडमेंट, ये सारी चीज़ें आपकी इसमें आएंगी। आपकी जो आईएसडी है उनकी भी डिटेल्स आएगी, रिवर्स चार्ज है उनका भी आपको यहाँ पे वैल्यू शो करेगा और आपके जो भी इम्पोर्ट ऑफ गुड्स है जो आप बिल ऑफ एंट्री के थ्रू करते हैं उसकी वैल्यू भी आपकी यहाँ पे शो करेगी। अगर आप ऑल टेबल्स पे क्लिक करेंगे, ऑल टेबल्स में जो फॉर्मेट है वो आपका कुछ इस तरह से होगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे। इनमें आपकी जो भी जैसे बी टू बी है, बी टू बी ए है, आप ये अमेंडमेंट्स देख सकते हैं, डेबिट क्रेडिट नोट्स देख सकते हैं। तो एक्चुअली में इसको आपको क्लिक करके जो भी वैल्यूज आपको देखना है वो आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने अभी देखा GSTR-2 and 2A and 2B के बारे में हम लोगों ने देख लिया है। अभी हम जैसे कि आप सब जानते हैं कि Zoho Books एक जीएसपी है जो आपको एप्लीकेशन के अंदर से ही जीएसटी फाइलिंग या फिर GSTR-2 या 2B को reconcile करने की फैसिलिटी देता है। तो अभी हम देखेंगे कि Zoho Books से कैसे हम लोग reconcile कर सकते हैं, बट उसके पहले आपको कुछ सेटिंग्स करनी होती है। तो मैं आपको अभी Zoho Books पे लेके जाती हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि आपके सामने Zoho Books की स्क्रीन आ रही है। तो इसमें पहले पहली जो सेटिंग्स करनी है वो आपको पहले सेटिंग्स में जाना है Zoho Books के, उसके बाद आपको टैक्सेस में क्लिक करना है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे मल्टीपल जीएसटी है ना, अगर आपके मल्टीपल ब्रांचेज हैं यहाँ पे तो आप उनमें से जिसका भी अभी करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जनरल का ऑप्शन आता है, तो इस जनरल में आपको अपना जीएसटी नंबर देना है, आपका जो भी बिजनेस लीगल नेम है, बिजनेस का ट्रेड नेम है, उसके बाद जीएसटी रजिस्टर्ड ऑन किस मंथ में या किस ईयर से आपको जीएसटी नंबर मिला था वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। फिर आप में रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल होता है या नहीं होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट और डिजिटल सर्विस, ये तीन ऑप्शन है आपके पास। अगर आपके बिजनेस में ये तीनों है तो आपको टिक करना है, अगर नहीं है तो उसको अनटिक करके आप इसको सेव कर सकते हैं। दूसरा आपका ऑप्शन है ऑनलाइन फाइलिंग सेटिंग।
ऑनलाइन फाइलिंग सेटिंग में आपको अपना यूज़र नेम देना होता है। ये वो यूज़र नेम है जो आप अपने जीएसटी के पोर्टल पे लॉगिन करने के टाइम पे देते हैं और ये user name as it is होना चाहिए, मतलब कि अगर स्मॉल है तो स्मॉल, कैपिटल है तो कैपिटल। उसके बाद आपको रिपोर्टिंग पीरियड सेलेक्ट करना है। रिपोर्टिंग पीरियड में आप देख सकते हैं कि मंथली, क्वार्टरली दोनों ऑप्शन है। आपके लिए जो भी एप्लीकेबल है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद Q R M P scheme है, अगर आपका है Q R M P scheme तो टिक करेंगे, नहीं है तो अनटिक करेंगे। फिर आपका ये generate first tax return from है, Zoho Books से आप कब से स्टार्ट करना चाहते हैं आपको वो मंथ और ईयर यहाँ पे मेंशन करना है, जैसे कि यहाँ पे नवंबर 2018 है। उसके बाद आपका ये जीएसटी फाइलिंग अप्रूवल है, ये आपका होता है कि अगर आपके Zoho Books में कोई यूज़र है जिसको आपने परमिशन दी है जीएसटी फाइलिंग करने का, तो वो आपसे बिना अप्रूव लिए कोई भी फाइलिंग ना करे, तो ये उसके लिए ऑप्शन आपको दिया गया है। आप देख सकते हैं कि इसमें आप अप्रूवर्स को सेलेक्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम जो अप्रूवल है वो फाइव अप्रूवल है। तो अगर आपके आपके सिस्टम में या फिर आपके Zoho Books में ऐसी रिक्वायरमेंट है तो आप इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने ये सारी चीज़ें डिटेल्स डाल के इसको सेव कर देंगे। इसके बाद आपको एपीआई का एक्सेस देना होता है जीएसटी के पोर्टल पे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, जीएसटी पोर्टल पे लॉगिन करना है। आप राइट साइड टॉप पे देखेंगे आपको माई प्रोफाइल आएगा। माई प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आप क्विक लिंक्स में देख सकते हैं मैनेज एपीआई एक्सेस आएगा। जब आप मैनेज एपीआई एक्सेस पे क्लिक करेंगे तो वो आपसे पूछेगा कि इसको लाइक आपसे पूछेगा येस और नो, तो आपको येस करना है एंड then duration आपसे पूछेगा, तो आप ड्यूरेशन अपने हिसाब से दे सकते हैं। जितने भी डेज आवर्स का आप दे रहे हैं वो सिर्फ उतने ही डेज आवर्स तक के लिए वैलिड रहेगा। उसके बाद के लिए आपको फिर से यहाँ पे आके एपीआई एक्सेस को इनेबल करना है। अभी हम Zoho Books में चलते हैं, वहाँ पे अभी हम देखेंगे रिकंसाइलेशन कैसे होता है GSTR-2A का। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे जीएसटी फाइलिंग पे Zoho Books का जो जीएसटी फाइलिंग का ऑप्शन है उस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास ये पेज आता है, आपका जीएसटी नंबर होगा और मंथ सेलेक्टेड होंगे, then three B G S T R one और GSTR-2 होगा। तो हमें GSTR-2 देखना है, GSTR-2, और आप अपना ऊपर से मंथ सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन होगा, कैटेगराइज नाउ और मार्क एज कंप्लीटेड। सो सबसे पहले आपको कैटेगराइज करने हैं अपने ट्रांजेक्शन्स को। इस मंथ का कैटेगराइज अगर हो जाएगा तभी आप इसे मार्क एज कंप्लीट करेंगे। तो जैसे कि मैं अब आपका यहाँ पे ट्रांजेक्शन है, अगर आप इस पे क्लिक करते हैं तो वो आपको ओवरव्यू वाले पेज पे ले जाएगा। ये जो ओवरव्यू है ये आपके Zoho Books से जनरेट है, मतलब कि आपने Zoho Books में जो जो ट्रांजेक्शन्स बना रखे होंगे उसके हिसाब से ये ओवरऑल समरी आपको दिखाई देगा।
उसके बाद आपका सेकेंड टैब है रिकंसिलेशन। तो आपको एक्चुअली यहाँ से अपना डेटा पुल करना है, जब जो कि आप देख सकते हैं कि राइट साइड टॉप पे आपको पुल फ्रॉम जीएसटीएन का ऑप्शन है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपसे वो ओटीपी पूछेगा। ये जो ओटीपी है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आएगा, तो आप जनरेट कर सकते हैं। आपके रजिस्टर्ड नंबर पे ये शो करेगा, आपको वो ओटीपी डालना है एंड उसको वेरीफाई करना है। ओटीपी वेरीफाइड हो जाता है तो आपके जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं जीएसटी पोर्टल पे वो आपका फेच होगा, और जो फेच होगा वो इन चार टैब में होगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, missing in GSTN, missing in Zoho Books, partially matched और मैच्ड। अब मैं आपको ये समझाती हूँ कि ये चार टैब्स क्या है। मिसिंग इन जीएसटीएन आपका होता है जो आपने Zoho Books में क्रिएट किया हुआ है लेकिन आपके जीएसटीएन के पोर्टल पे वो ट्रांजेक्शन नहीं है। तो इसमें आप देख सकते हैं आपके ये मल्टीपल bills आपको शो हो रहे हैं। आपको इसमें एक्शन आता है ऐड टू जीएसटीएन करने का। अब ये रीज़न हो सकता है मिसिंग इन जीएसटीएन का कि आपके जो वेंडर है वो क्वार्टरली फाइलिंग करते होंगे, जिस मंथ का आप देख रहे हैं उस मंथ में उन्होंने नहीं फाइलिंग की होगी, तो वो आपके मिसिंग इन जीएसटीएन में शो करेगा। नेक्स्ट आता है missing in Zoho Books. Missing in Zoho Books का मतलब है कि वो ये वो ट्रांजेक्शन्स दिखाता है जो आपके जीएसटी के पोर्टल पे है बट आपके Zoho Books में बना हुआ नहीं है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आपके पास देखिए एक्शंस हैं, या तो आप इसको क्रिएट करके मैच कर सकते हैं या फिर रिजेक्ट कर सकते हैं या फिर इसको छोड़ सकते हैं। अगर आप इसे मार्क एज पेंडिंग करेंगे तो ये आपके नेक्स्ट मंथ में कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा। तो मिसिंग इन Zoho Books का ये मतलब है आपका। आपका फिर आता है पार्शियली मैच्ड। पार्शियली मैच्ड में जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक आपका डिटेल्स आ रही है जो कि एक ब्लैक कलर की है, एक रेड कलर की है। तो ब्लैक वाली जो डिटेल्स आ रही है वो ये वो है जो आपने Zoho Books में बना के रखा है, और रेड वाली जो है जो गवर्नमेंट की पोर्टल से फेच हुई है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि इसमें स्लाइटली डिफरेंस है, जैसे कि 101 और 100। जैसे आपका टैक्सेबल अमाउंट Zoho Books में 101 है बट आपके वेंडर ने जो दिखाया है वो 100 है। तो ये जो थोड़ा बहुत जो डिफरेंस होता है इसकी वजह से ये पार्शियली मैच्ड में आता है। और भी डिफरेंस की रीज़न है, जैसे कि आपका बिल नंबर आपके वेंडर के इनवॉइस नंबर से अलग होता है, उस केस में भी ये पार्शियली मैच्ड में आता है। आपका बिल डेट डिफरेंट है तो भी ये पार्शियली मैच्ड में आएगा। और आपकी टैक्सेबल वैल्यू हो गई, ठीक है, इस इन इन सब की रीज़न की वजह से ये आपके पार्शियली मैच्ड में आता है। तो आपको यहाँ पे भी आप देख सकते हैं एक्शन है जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस है, जैसे कि एक्सेप्ट, आप एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे तो जैसा है आप उसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। यूज़ माई वैल्यू मतलब कि आपने जो वैल्यू दी है वो यूज़ हो, ना कि आपके वेंडर की वैल्यू।
Modify and match, modify and match में अगर आप क्लिक करते हैं तो ये आपको सीधा उस बिल में लेके जाएगा जो बिल आपके यहाँ पे शो हो रहा था, जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। यहाँ पे आप एडिट कर सकते हैं। और दूसरी बात, आपको यहाँ पे वो चीज़ भी शो हो रही है जो जीएसटी के पोर्टल से डायरेक्ट आई थी। तो यहाँ पे या तो आप वैल्यू चेंज करके इसको सेव करेंगे तो ये आपकी मैच हो जाएगी। और आपका लास्ट ऑप्शन है मार्क एज पेंडिंग। तो पेंडिंग का मतलब आप इसको छोड़ सकते हैं, तो ये आपका एज इट इज़ यहाँ पे रहेगा। आपका लास्ट आता है मैच वाला। तो मैच्ड आपका हुआ जो आपकी bills होते हैं आपके वेंडर के invoices से पूरा मैच हो रहा हो, वैल्यू से मैच हो रहा हो, वेंडर के नेम से मैच हो रहा हो, उनके बिल नंबर से मैच हो रहा हो और उनके जीएसटी नंबर से मैच हो रहा हो। तो ये सारे कंडीशन से अगर मैच हो रहा है तो उन केसेस में ये सीधा आपके मैच्ड में आती है। तो ये फोर टैब्स होते हैं जिनको आपको देखना होता है reconcile में, और सारी चीज़ें आपको मैच या जो भी आपके अकॉर्डिंग है वो करने के बाद आपको थर्ड टैब आता है complete your return. Complete your return में जैसे आप देख सकते हैं कि एक बार आपकी सारी reconcile हो जाती है प्रॉपरली तो आप इसको मार्क एज कंप्लीट कर सकते हैं। मार्क एज कंप्लीट अगर आप करेंगे तभी आप नेक्स्ट मंथ का reconcile कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ reconcile करके इसको छोड़ देंगे, मार्क एज कंप्लीट नहीं करेंगे, तो उस केस में क्या है, फ्यूचर का जो मंथ है उस उसके ट्रांजेक्शन्स को देख नहीं सकते हैं। तो ये था आपका GSTR-2A का reconciliation. अभी हम आगे चलते हैं। आगे हमारा है GSTR-2B। तो GSTR-2B जो है ये आपको मैंने जैसे बताया कि ये भी आपका ऑटो ड्राफ्टेड होता है स्टेटमेंट जो आपकी आईटीसी को दिखाता है। इसको reconcile करने के लिए आपको GSTR-2B मतलब सेम process था, जीएसटी फाइलिंग में जाके आप अपना मंथ सेलेक्ट करेंगे। मंथ सेलेक्ट करने के बाद जैसे GSTR-2A आ रहा था वैसे ही आपका GSTR-2B आएगा और वहाँ पे आपको जो ऑप्शन है वो फेच समरी का है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन में फेच समरी का ऑप्शन आ रहा है। तो आप जब फेच करेंगे तो आपका वो GSTR-2B में जैसे देख पा रहे हैं व्यू रिटर्न है और reconciliation है। व्यू रिटर्न में आपको आईटीसी अवेलेबल और नॉट अवेलेबल वाले जो समरी है वो शो करेगा। एंड उसके बाद आपको reconciliation वाले टैब में अगेन आपके वही फोर टैब आएंगे, missing in GSTN, missing in Zoho Books, partially matched और मैच्ड। तो इसको भी आपको सेम uh, देखना है आपके वेंडर की जो भी स्टेटमेंट उनके साइड से आई हुई है उसको और इसको reconcile करना है। इसमें आपका एक फ़िल्टर भी है, जैसे कि आप देख सकते हैं आईटीसी अवेलेबिलिटी है, आप या तो ऑल कर सकते हैं या फिर आईटीसी एलिजिबल या आईटीसी इनएलिजिबल को अलग-अलग करके देख सकते हैं। तो ये फ़िल्टर आप GSTR-2B में लगा सकते हैं। और नेक्स्ट आप इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, आपको XLSX के फॉर्मेट में आएगा, आप इसको एक्सपोर्ट करके भी चेक कर सकते हैं। अभी हम आते हैं फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में। तो फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन ये वो है आपका जो भी कस्टमर है वो सपोर्ट में आके जो पूछते हैं, ये वो क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चंस।
तो पहला जो आपका क्वेश्चन है कि there was an error while connecting to GSTN, तो ये एरर आपका तब आता है जब आप समरी जल्दी जनरेट करने की कोशिश करते हैं। Actually GSTR-2A या 2B का जो reconcile है वो आपको हर महीने के फोर्टीन्थ के बाद ही अवेलेबल होता है, तो उससे पहले अगर आप ट्राई करेंगे तो आपको ये एरर आएगा कि there was an error while connecting to GSTN। Second है आपका GSTR-2B is greyed out. GSTR-2B जो है आपका, एक्चुअली में GSTR-2B जो इंडिया में आया था reconcile करने के लिए वो अगस्त 2020 है। तो आपको पहले उस मंथ में जाना है, उस मंथ का देखना है, उसके बाद ही आप अप, जो भी आपकी फ्यूचर मंथ है उनको आप कर सकते हैं। जुलाई और अगस्त के लिए भी हमने ओपन किया था, बट वो जस्ट फॉर ट्रायल पर्पस था, बट एक्चुअली जो स्टार्ट हुआ है वो अगस्त 2020 से स्टार्ट हुआ है। थर्ड क्वेश्चन है GSTR-2 is greyed out. इसका एक ऑप्शन, इसका ये है कि जैसे कि आप GSTR-1 filing या 3B फाइलिंग करते हैं तो किसी भी मंथ की अगर आप फाइलिंग करते हैं तो उसको मार्क एज फाइल्ड करते हैं, तभी आपको नेक्स्ट मंथ का डेटा शो होता है। Similarly GSTR-2 is greyed out, उसका भी यही है कि अगर आपने मान लीजिए आपने सितंबर मंथ की फाइलिंग की है, reconcile किया है और सितंबर मंथ का आपने मार्क एज कंप्लीट नहीं किया, तो आपका अक्टूबर मंथ का जो होगा वो ऐसे ही ग्रेड आउट दिखेगा। तो आपको सितंबर मंथ का GSTR-2 या 2A या 2B जो भी आप reconcile कर रहे हैं उसको आपको मार्क एज कंप्लीट करना है, तभी आपको नेक्स्ट मंथ के डेटा शो करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन है आपका in GSTR-2A and 2B the previous data are getting populated. तो मैंने आपको बताया था कि आप अगर कुछ bills को मार्क एज पेंडिंग करते हैं या फिर उनको reconcile नहीं करते हैं तो वो सारे bills जो होते हैं वो आपके नेक्स्ट मंथ में कैरी फॉरवर्ड होते हैं। और इसका एक रीज़न ये भी है कि आपके वेंडर ने, वेंडर आपकी क्वार्टरली फाइलिंग करते हैं तो उन्होंने उस मंथ में फाइलिंग नहीं की है, नेक्स्ट मंथ में करेंगे, तो उन केसेस में भी जो bills बचे हुए हैं वो बिल आपके कैरी फॉरवर्ड होंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है I have created a bill in Zoho Books but it is not showing in the missing in GSTN और एनी अदर टैब। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि आ, कुछ कंडीशंस होते हैं जिनकी वजह से आपके bills किसी भी टैब में नहीं शो कर रहे हो। वो कंडीशंस आपकी होती है कि आपको आ, आपका जो भी बिल डेट है वो मैच होना चाहिए, आपका जीएसटी नंबर करेक्ट होना चाहिए, टैक्सेबल वैल्यू करेक्ट होना चाहिए और वेंडर का नाम आपका सही होना चाहिए। तो ये चार जो चीज़ें होती हैं ये bills में आपके ज़रूरी होना चाहिए और आपके वेंडर के इनवॉइस के साथ मैच होना चाहिए। उसी केस में आपका ये जो ट्रांजेक्शन है दिखेंगे। अदरवाइज़ अगर आपका एक भी जैसे बिल नंबर आपका इनकरेक्ट है या फॉर्मेट में नहीं है तो वो आपके मिसिंग इन जीएसटीएन में नहीं शो करेगा। तो ये चीज़ें, ये चार चीज़ें आपको मैच करनी होगी। लास्ट है can we modify transaction after GSTR-2 2B reconciliation in Zoho Books. तो ये आप कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन में मार्क एज ओपन का ऑप्शन है।
तो आप मार्क एज ओपन करके आपकी जो भी चेंजेस है वो करने के बाद इसको अगेन आपको मार्क एज कंप्लीट करना है, तभी आपका, अ, मतलब अभी आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। तो अब हम एक क्विक रिकैप देखते हैं कि हमने आज के session में क्या-क्या देखा। जैसे कि आप लोगों ने, अ, GSTR-2A और 2B के बारे में देखा, दोनों में क्या डिफरेंस है वो आपने देखा, दोनों में क्या इंक्लूड होता है कंपोनेंट्स या क्या-क्या चीज़ें आती है आपने वो चेक किया। अ, गवर्नमेंट के पोर्टल में आप कैसे समरी को देख सकते हैं, व्यू कर सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं, आपने ये भी देखा। और Zoho Books से रिकनसाइल के स्टेप्स क्या होते हैं या कैसे रिकनसाइलेशन होता है, क्या-क्या टैब्स होते हैं, क्या-क्या उन टैब्स में आपको करना है, तो ये सारी चीज़ें आपने, अ, आज इस session में देखा है। अभी हम ये session के एंड में आ गए हैं। आशा है कि आपको ये session यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अभी हम क्वेश्चन एंड आंसर के लिए ओपन हैं, तो आप अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। अ, नितिन जी का एक क्वेश्चन है कि what happens when I click on add to GST portal on first tab. तो ये मैं आपको शो करती हूँ कि क्या होगा इसमें। देखिए जैसे कि ये मिसिंग इन जीएसटीएन है, देखिए इसमें जो भी आप करते हैं वो आपके सिर्फ Zoho Books तक ही है, इससे कहीं भी आपका जीएसटी के पोर्टल पे, अ, कुछ भी चेंजेस या इम्पैक्ट नहीं होगा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि GSTR-2A या टी टू बी जो है वो आपका ऑटो जनरेटेड होता है, जिसमें आप कोई भी एक्शन नहीं ले सकते हैं। तो जैसे कि अगर ये पहला वाला मैं आपका बिल ले रही हूँ, इस पर अगर मैं क्लिक करती हूँ, आप देख सकते हैं मिसिंग इन जीएसटीएन में अभी जो काउंट दिख रहा है वो 90 है, 90। तो अगर मैं इस पर क्लिक करती हूँ ऐड टू जीएसटीएन में, तो ये आपका मिसिंग इन जीएसटीएन कम हो गया 89, और जो आपकी ट्रांजेक्शन है वो आपके इस रिकनसाइल्ड वाले टैब में चला गया है, जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपके जो भी, अ, bills होंगे ऐड टू जीएसटीएन वाले वो रिकनसाइल्ड में आपका आ गया है, और स्टेटस भी आप देख सकते हैं न्यूली एडेड, और यहाँ पे एक्शन है आपका रिवर्ट रिकनसाइलेशन करने का। तो ये है आपका, अगर आप ऐड टू जीएसटीएन करेंगे तो वो रिकनसाइल्ड में चला जाएगा। काजल जी का क्वेश्चन है, how can we match the amount of ITC as per the GST portal in Zoho Books. तो एक्चुअली reconciliation आपका वही process होता है, आपके Zoho Books में जितने भी bills बने हुए हैं वो bills और आपके वेंडर ने जो भी GSTR-1 के थ्रू फाइलिंग किया हुआ है उनके invoices, तो इन दोनों को ही आप reconcile करते हैं और देखते हैं कि कौन सा ऐसा बिल है जो, अ, आपकी वेंडर के साइड से फाइ-, फाइलिंग नहीं हुई है, या फिर कौन से ऐसे बिल हैं जिनकी वैल्यू मैच नहीं हो रही है। तो बेसिकली ये reconciliation का process ही आपको आईटीसी जो आप देख सकते हैं, आईटीसी को ही वो reconcile करने के लिए ये process है कि आप अपना बिल और वेंडर के इनवॉइस को मैच कर सकते हैं। Okay, so next, next question है भाविक का, GSTR-2A showing a vendor bill but not showing in GST 2B।
देखिए GSTR-2A जो होता है वो आपका एक डायनेमिक डायनेमिक होता है, लाइक जो भी बिल invoices वेंडर की तरफ से आते हैं आप उसको पुल करके फेच करके अपने में दिखा सकते हैं। बट GSTR-2B जो है वो स्टैटिक स्टेटमेंट है आपका, जो सिर्फ आईटीसी के लिए यूज़ होता है कि आप उसमें कितना आईटीसी है या क्या-क्या चीज़ें आप देख सकते हैं, तो इसलिए उसमें आपका बिल नहीं है। मोहित जी का क्वेश्चन है पोर्टल पे। देखिए अगर आपने पोर्टल पे GSTR-1 या 3B फाइलिंग कर चुके हैं तो Zoho Books में उसको आपको मार्क एज फाइल्ड करना होता है, तभी आप नेक्स्ट मंथ की फाइलिंग या डेटा आप देख सकते हैं। तो आपने Zoho Books में मार्क एज फाइल नहीं किया होगा, इसलिए आपको वो आ, बोल रहा होगा कि आप पहले उसको फाइल कीजिए तब आप आगे देख सकते हैं। तो आप एक बार देख लीजिएगा, मार्क एज फाइल्ड करना है आपको, तभी आप आगे का डेटा चेक कर सकते हैं। स्वाभाविक जी का क्वेश्चन है, how to add debit note issued by vendor in Zoho Books. So Zoho Books में डेबिट नोट करके वेंडर के लिए कोई डायरेक्ट ऐसे नाम से नहीं है। Zoho Books में जो हम यूज़ करते हैं वो वेंडर क्रेडिट है। आपको परचेज में लास्ट ऑप्शन मिल जाएगा वेंडर क्रेडिट, तो वो आप as a debit note use कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन है हमारे पास, what is the last step in GST filing from Zoho Books that affected the official site. देखिए Zoho Books से आप डेटा जब भी पुश करते हैं तो आपसे वो ओटीपी पूछ के एक process आप कंप्लीट करते हैं, तो वो जो पुश आपने किया है डेटा वही आपके ऑफिशियल साइट या जीएसटी पोर्टल की साइट पे जाता है और वही डेटा आपके साइट पे इफेक्ट करता है। उसके बाद आप फाइलिंग का process करते हैं तो वो आपकी पूरी फाइलिंग कंप्लीट हो जाती है। तो बेसिकली जब Zoho Books से आप पुश करेंगे डेटा तो वो डेटा आपके ऑफिशियल साइट पे जाता है और वहीं पे इफेक्ट करेगा उसको। पवन जी का क्वेश्चन है, want to modify in purchase bill for the month of May 2023, how to modify. देखिए बिल आप कभी भी मॉडिफाई कर सकते हैं अगर आपने GSTR-2A या 2B का reconcile किया है। तो मैंने आपको session में बताया था कि अभी हम लोग मार्क एज ओपन का ऑप्शन दे चुके हैं, तो आपको उसको मार्क एज ओपन करना होगा और तब आपको उसको मॉडिफाई करना होगा। अगर आपने reconciliation नहीं किया है तो फिर आप एडिट करके नॉर्मली आप उसको चेंज करके सेव कर सकते हैं। शिवा जी का क्वेश्चन है कि what is impact after matching the data in GSTR-3B। देखिए अगर आप GSTR-2A या 2B का reconcile करते हैं तो उसका कोई इम्पैक्ट आपका GSTR-3B में नहीं होता है, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो। आ, लेकिन GSTR-3B में आपको एडजस्ट आईटीसी का ऑप्शन आता है, जैसे कि कोई भी आईटीसी आपको कम करना हो या ज़्यादा करना हो तो 3B के फाइलिंग के टाइम पे आप उस आईटीसी को एडजस्ट आईटीसी के थ्रू अपडेट करके फाइलिंग कर सकते हैं।
कोमल जी का क्वेश्चन है कि if invoice not found in GST portal it's transfer to next month but what about original date of invoice. तो देखिए Zoho Books में जो भी आपका इनवॉइस का डेट है आप उसी मंथ में यहाँ पे शो करेंगे। अगर आप उस मंथ में फाइलिंग नहीं करना चाह रहे या इनवॉइस नहीं दिखा रहा है आपका, आपको नहीं दिखाना है, तो आप उसको नेक्स्ट मंथ की फाइलिंग में मैनुअली जीएसटी के पोर्टल पे जाके उस इनवॉइस को ऐड कर सकते हैं। बट Zoho Books में वो उसी मंथ में शो करेगा जिस मंथ का वो इनवॉइस है। मार्क एज कंप्लीट कैसे करते हैं ये मैं आपको दिखा देती हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन में, आपका थर्ड टैब होता है कंप्लीट योर रिटर्न। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको देखिए मार्क एज कंप्लीटेड का ऑप्शन है, तो आपको सिंपली इसको क्लिक करके मार्क एज कंप्लीट करना है। तो थर्ड टैब है आपका GSTR-2 में तीन टैब आते हैं, overview, reconciliation and complete your return. Reconciliation वो टैब है जहाँ पे सारे आप रिकन्सिलेशन करते हैं, मैचिंग का, मिसमैच का जो भी है, और उसके बाद थर्ड में कंप्लीट योर रिटर्न में मार्क एज कंप्लीट करते हैं। ये क्वेश्चन है, please let me know if bill is difference how to match without change in books. तो बिना चेंज किए आपका रिकन्सिलेशन पॉसिबल नहीं है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि फोर फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से bills आपके शो नहीं होते हैं। तो बिल नंबर चेंज करना ही करना है, या तो आपको या फिर आपके वेंडर को। बिना चेंज किए रिकन्सिलेशन पॉसिबल नहीं है। ओके, हमने uh, सारे आपके जो ऑलमोस्ट जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर आपको दे दिए हैं। इन केस अगर कोई क्वेश्चंस आपका रह जाता है तो हम आपको मेल कर देते हैं। और आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपकी वो मेल आईडी है और हेल्पलाइन है हमारी। तो अगर आपको कोई क्वेश्चंस पूछना है या बात करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट इस मेल पे ड्रॉप कर सकते हैं और हमारी हेल्पलाइन पे रीच कर सकते हैं। आशा है कि आपको ये वेबिनार अच्छा लगा होगा और बहुत बहुत धन्यवाद आपने जो ये सेशन ज्वाइन किया है। So thank you.